दोस्तों पुलिस मॉडरन स्पूल्स की तरफ से टीचिर्स रिकूर्टमेंट का नोटिफिकेशन जारी किया गया है पीजीटी, टीजीटी, पी आल्टी के एसासाथ एंटीटी टीचिर्स की भी यहां रिकूर्टमेंट आयो होई है जिस दोस्तों डेली एंसियार में वेकेंसिया है पेसकिल आपको यहां सामने दिखाई दे रहा है पीजीटी, टीजीटी, पी आल्टी का तो बदल अच्छे खासे बिलकूर स्टार्टिंग में ही आपको इसमें सैलरी मिल जाएगी आप वीडियो को शरूर से लेके आखिल तक जरूर से जरूर देखिएगा और आलोवर इंडिया लेवल से टीचर्स रेकूर्टमेंट से जुड़ी लेटरस अप्टेट पाने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब कर लें तो ठीक है दोस्तो शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो मैं फिर से बता लेता हूँ पुलिस मॉडरन स्कूल टीचर्स रेकूर्टमेंट पीजीटी टीजीटी पी आर्टी इन डेली एंसी आर दोस्तो ये ओफिशल नोटिफिकेशन है पीजीटी साइकलोजी की वेकेंसी है पीजीटी का पेसकेल पैसट सो से एक सो पीचेतर दस जार पान सो रुपी चो तीस जार चार सो पचास और दोस्तो इसमें एक अच्छी बात क्या है experience की according आपको यहां और भी ज़Яदा सहली मिल जाएगी हां जी दोस्तो इनसेंटीव मिलेगा experience की according अगर आपको 3 साल का experience है तो 4,000 रुपे अलग से incentive मिलेगा छह साल के experience वालों को 6,009 साल के experience वालों को 8,000 12 साल का अगर आपके पास experience है तो 10,000 और 15 साल का experience है तो 12,000 रुपे incentive आपको इसमें मिल जाएगा ये post के according अलग-अलग है और PZT के लिए post graduation relevant subject में आपने कर रखी और B.A.D. कर रखी हो और TET आपका clear होना आवशक है इसी तरह से PZT computer science की भी vacancy है इसके बाद TZT की recruitment है TZT librarian के लिए PZT 500 से 129,000, 39,000, 450 और जो incentive experience की according है वो कुछ इस प्रकार से है 3 साल के experience वालों को 3,000, 6 साल का experience आपके पास है तो 45 रुपे incentive मिलेगा, 9 साल के experience वालों को 6,000 12 साल experience है तो 4500 रुपे और 15 साल का experience है तो 9,000 पे incentive आपको इसमें मिल जाएगा इन के लिए post graduation relevant subject में आपने कर रखी हो with B.Lib और या फिर M.Lib आपने कर रखी हो यह है librarian के लिए बाकी की जो TZT की post है subject की according उन के लिए post graduate relevant subject में आपने कर रखी हो B.Ed आपने कर रखी हो TETUP का clear होना आवशक है यह vacancy है TZT Maths की नंबर और पोस्ट आप यहां से देख लिजी किसी की एक vacancy किसी की दो है इसी तरह से TZT Science की दो TZT SST एक TZT English एक यह vacancy है इसके बाद आ गई है पारी PRT की तो PRT librarian की एक vacancy है पेस के लिए 400, 125, 7,000 रुपीज, 24,000, 4,50 जहां तक incentive की बात है तीन साल के experience वालों को पत्चिस सो, चैस साल के लिए 37,50, नो साल experience वालों को पांच जार, बारा साल वालों को 62,50 और पंदरा साल जिनका experience उन्हें 75,00 रुपे अलग से incentive मिल जाएगा graduation आपने कर रखी हो और उसे के सासत बी लिब कर रखी हो PRT library के लिए और जो PRT के subject की वेकेंसियां है उनके लिए graduation relevant subject में B.A. आपने कर रखी हो टेट आपका clear होना आवशक है PRT Hindi की एक वेकेंसियां है PRT Math की दो PRT English की तीन PRT Science की एक PRT Physical Education Female की एक वेकेंसियां है इनके लिए graduation आपने कर रखी हो और उसे के सासत entity आपने कर रखी हो जो ये recruitment है ये recruitment आ रही है Police Modern School Road Merit की तरफ से हैंजी दोस्तों Road Merit पे school है Police Modern School उसकी तरफ से recruitment का notification जारी किया गया है nursery से all 12th class तक का ये school है कुछ terms and condition है वो भी मैं आपको बता देता हूँ जो आपको incentive मिलेगा experience के according उसके लिए आपको experience certificate भी जमा कराना होगा apply आपको offline करना होगा इनका application form आपके school counter से मिल जाएगा या जो official website pmsitco.in official website से भी आप download कर सकते हैं 300 रपे application fees इनके लिए निर्धारित की गई है और जो application form है वो आपको school से ही मिल जाएगा प्रातर नो से तीन बजे तक ले सकते हैं सभी कारिये दिवस में और यहीं पर आपको जमा कराना होगा आवधन करने की अंतिवति थी 10 अपरेल 2024 है और जो आपके interview conduct कराये जाएंगे वो कराये जाएंगे 18.19.20 अपरेल 2024 परातर नो बचे से तो जो भी shortlisted candidates हैं उन्हें बता दिया जाएगा सभी original document आपको लेके जाने होंगे interview के लिए कक्षा 10 से लेके और post graduation तक के तो देख लिजिए दोस्तों में आप जाके application form ले सकते हैं और application fees कैसे जमा करानी है वो जनकर यह आपको school में ही मिल जाएगी cash लेते हैं तो आप receipt ले लीजिएगा अगर demand draft है तो फिर तो आपको पास receipt हो ही जाएगी और यह है official website police modern school 6th BMPAC merit की pmsit.co.in तो यहाँ आप देखेंगे तो forms है forms में application form है यहाँ आप क्लिक करेंगे तो यह application form आपके सामने इस परकास से download हो जाएगा बाकि आप school से भी से ले सकते हैं तो ठीक है दोस्तों यही जनकर यह आप तक पूंचन थी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें आज अभी के लिए इतना ही फिर मिल देंक सी नए वीडियो के साथ तके लिए नमिश्कार